जय हिंद दोस्तों। दोस्तों जय आर्ट क्लासेज में आप सभी मित्रों का स्वागत है। दोस्तों आज मैं आप लोगों को नंदलाल बोस के बारे में बताऊंगा, जो कि बंगाल शैली के सबसे महत्वपूर्ण कलाकारों में से एक हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण कलाकार हैं ये और कला से संबंधित एग्जामों में इनसे क्वेश्चन बनते ही हैं। तो अभी जो भी कला से संबंधित एग्जाम होने वाले हैं, जैसे UP TGT, PGT, KVS, NVS, DSSSB, NET, JRF, कला से संबंधित सभी एग्जामों के लिए ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आइए दोस्तों हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। नंदलाल बोस, इनका जो समय है अठारह सौ बयासी से लेकर उन्नीस सौ छाछठ ईस्वी तक। ये नंदलाल बोस का एक चित्र है, आप देख लीजिए, फोटोग्राफ है। नंदलाल बोस, इनका जो समय अठारह सौ बयासी से उन्नीस सौ छाछठ ईस्वी। नंदलाल बोस का जन्म कब व कहाँ हुआ था? तो अठारह सौ बयासी ईस्वी में हवेली खड़गपुर ग्राम और जिला जो था मुंगेर, बिहार में है ये। तो बिहार के मुंगेर जिले में हवेली खड़गपुर गांव में इनका जन्म हुआ। नंदलाल बोस ने प्रमुख रूप से कला के किस क्षेत्र में ख्याति प्राप्त की? तो चित्रकारी के क्षेत्र में ये इन्हें विशेष ख्याति प्राप्त थी। नंदलाल बोस के माता और पिता का क्या नाम था? तो माता का नाम क्षेममणि और पिता पूर्णचंद बोस। नंदलाल बोस के पिता पूर्णचंद बोस पेशे से क्या थे? तो ये जिला मुंगेर स्थित हवेली खड़गपुर तहसील के ये दीवान थे। नंदलाल बोस कितने वर्ष की आयु के थे जब उनकी माता का देहांत हो गया था? तो ये मात्र आठ वर्ष के थे जब इनकी माँ का देहांत हो गया। अवनी बाबू ने अपनी आत्मकथा जोड़ा साको धारे में नंदलाल बोस के किस चित्र की काफी प्रशंसा की थी? तो उमा की तपस्या जो इनका चित्र था उसका उन्होंने वर्णन किया था। नंदलाल बोस ने शुरुआती काम किस रूप में सीखा था? मॉडलिंग के रूप में। शांति निकेतन में किस कलाकार को मास्टर मोसाई के नाम से जाना जाता था? तो नंदलाल बोस को। मास्टर मोसाई के नाम से कौन जाना जाता था? नंदलाल बोस। एक चीज ध्यान रखिएगा, नंदलाल बोस को शिव सिद्ध कलाकार कहा जाता है और क्षितींद्रनाथ मजुमदार को भाव का सम्राट कहा जाता है। भाव सिद्ध कलाकार, इन्हें शिव सिद्ध कलाकार कहा जाता है। नंदलाल बोस ने सिस्टर निवेदिता की किस पुस्तक के चित्रों की साज सज्जा की थी? तो Indian myth of Hindu and Buddha. Nandalal Bose को भारत सरकार ने पद्म विभूषण सम्मान से कब सम्मानित किया था? तो उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में। काफी इंपॉर्टेंट है ये। वर्ष उन्नीस सौ सोलह में नंदलाल बोस ने किस जापानी चित्रकार से जापानी स्याही पेंटिंग तकनीक सीखी थी? तो अराई कैंपो से।
नंदलाल बोस ने हरिपुरा पोस्टर चित्र 1937 बनाने के लिए कौन सी चित्रण तकनीक अपनाई थी? कागज पर टेम्परा। हरिपुरा पोस्टर का इन्होंने डिजाइन किया था जो कि बहुत ही फेमस है। उसका विषय जो था वो ग्रामीण परिवेश था, ग्रामीण जीवन से संबंधित था वो। शांति निकेतन की त्रिमूर्ति किसे कहा जाता है? तो नंदलाल बोस, विनोद बिहारी मुखर्जी और रामकिंकर बैज को शांति निकेतन की त्रिमूर्ति कहा जाता है। नंदलाल बोस को किस वर्ष लेडी हरिंगम की अध्यक्षता में अजंता गुफा के चित्रों की प्रतिलिपियां बनाने गए थे? ये वर्ष 1909 से 10 के बीच में। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इन्होंने अजंता गुफा के चित्रों की प्रतिलिपियां बनाई थी। अजंत नंदलाल बोस ने अपने किस शिष्य के साथ मिलकर भारतीय संविधान की पांडुलिपि चित्रित की थी? तो राम मनोहर के साथ मिलकर। नंदलाल बोस का संबंध किस कला संस्था से रहा है? तो कला भवन शांति निकेतन। शांति निकेतन में मास्टर मोसाय और शिल्पाचार्य के नाम से कौन सा कलाकार जाना जाता था? तो नंदलाल बोस को। नंदलाल सॉरी दोस्तों, नव बंगाल स्कूल का प्रवर्तक किस कलाकार को माना जाता है? नंदलाल बोस को। ध्यान रखिए, नव बंगाल स्कूल का प्रवर्तक किसे माना जाता है? नंदलाल बोस को। पहला भारतीय चित्रकार कौन था जिसे सर्वप्रथम रंगीन वृत्त चित्र कलर डॉक्यूमेंट्री बनाई थी? नंदलाल बोस ने। वह पहला भारतीय चित्रकार जिसे पद्म विभूषण सम्मान से सम्मानित किया गया, तो नंदलाल बोस को किया गया था। शांति निकेतन में कारुसंघ कला संस्था की स्थापना किसने की थी? तो नंदलाल बोस ने की थी, कारुसंघ कला संस्था। चित्रकार नंदलाल बोस को किस वर्ष पद्म भूषण सम्मान से सम्मानित किया गया था? तो 1961 में। नंदलाल बोस किस वर्ष नंदलाल बोस किस कला आंदोलन से संबंधित कलाकार माने जाते हैं? तो आधुनिक कला आंदोलन। नंदलाल बोस किन गुफाओं के भित्ति चित्रों से काफी प्रभावित थे? अजंता व बाघ गुफाओं से। वह भारतीय चित्रकार जिस जिसने भारतीय संविधान की पांडुलिपि को चित्रित किया था, तो किसने किया था? नंदलाल बोस ने भारतीय संविधान की पांडुलिपि। नंदलाल बोस ने किसके सानिध्य में रहकर चित्रकला की शिक्षा प्राप्त की? तो अवनींद्र नाथ टैगोर। नंदलाल बोस के पुत्र विश्वरूप बोस किस रूप में प्रसिद्ध हैं? तो एक छापाकार के रूप में प्रसिद्ध हैं। छापाकार विश्वरूप बोस ने कहाँ से रंगीन काष्ठ मुद्रण तकनीक का प्रशिक्षण प्राप्त किया था? तो जापान से। रविन्द्रनाथ टैगोर के प्रसिद्ध काव्य ग्रंथ गीतांजलि के लिए किसने चित्र बनाए? तो नंदलाल बोस ने बनाए थे। लखनऊ, फैजपुर और हरिपुरा कांग्रेस अधिवेशन के लिए पंडाल किस चित्रकार ने चित्रित किए? नंदलाल बोस ने। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। नंदलाल बोस ने कौन सी प्रसिद्ध पुस्तकें लिखी? रूपावली, शिल्पकला और शिल्प शिल्प चर्चा। ये तीन पुस्तकें बहुत इंपॉर्टेंट है, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है।
नंदलाल बोस ने वर्ष 1921 में किसके साथ मिलकर बाघ गुफा की प्रतिलिपियां तैयार की? असित कुमार हलदार और सुरेंद्रनाथ कर के साथ। नंदलाल बोस ने अजंता गुफा से प्रभावित होकर उसका कौन सा चित्र वाश टेम्परा तकनीक से कागज पर चित्रित किया था? पद्मपाणि चित्र। नंदलाल बोस का प्रसिद्ध चित्र जो अहिंसा का प्रतीक है, दांडी यात्रा, लीनो कट में है। इस चित्र को अभी मैं आपको दिखाऊंगा, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। लीनो कट में है दांडी यात्रा, कभी कभी आपसे पूछा जाएगा गांधी जी की दांडी यात्रा या दांडी मार्च जो नंदलाल बोस द्वारा बनाया गया है किस माध्यम में है, ये किस पर बना है? तो ये लीनो कट में बना है, याद रखिएगा, बहुत ही फेमस है ये। नंदलाल बोस ने अपने चित्रों को पहली बार कब प्रदर्शित किया था? तो वर्ष 1911 में। नंदलाल बोस ने फैजपुर व हरिपुरा अधिवेशन के लिए पंडाल चित्र कब चित्रित किए थे? तो 1937 और वर्ष 1938 के बीच में। नंदलाल बोस राष्ट्रीय ललित कला अकादमी नई दिल्ली के फेलो कब बने थे? तो 1956 में। लखनऊ, फैजपुर व हरिपुरा कांग्रेस अधिवेशन के पंडाल चित्रों का प्रमुख चित्रण विषय क्या था? तो ग्रामीण जीवन, इसको हमने पहले ही आपको बताया है। नंदलाल बोस ने 1905 से 1910 की अवधि में चित्रकला डिप्लोमा कहाँ से प्राप्त किया था? कोलकाता आर्ट्स कॉलेज से। शिल्प कथा, शिल्प चर्चा और रूपावली प्रमुख पुस्तकें किसने लिखी है? तो ये नंदलाल बोस की है। वर्ष 1950 में किस विश्वविद्यालय ने नंदलाल बोस को डिलीट की मानद उपाधि से सम्मानित किया था? तो बनारस हिंदू विश्वविद्यालय, काशी हिंदू विश्वविद्यालय के द्वारा ये इन्हें डिलीट की उपाधि दी गई थी। तो ये ध्यान रखिएगा, कभी-कभी ये क्वेश्चन पूछा जाता। नंदलाल बोस की दो पुत्रियां जिन्होंने चित्रकारी में ख्याति अर्जित की, गौरी भांज और जमुना सेन। नंदलाल बोस कला भवन में किस वर्ष कला शिक्षक पद पर नियुक्त हुए? तो वर्ष 1919 में। कला भवन संकाय विश्व भारती विश्वविद्यालय का प्रथम अध्यक्ष कि, किसे नियुक्त किया गया था? तो नंदलाल बोस को। नंदलाल बोस को किस वर्ष कला भवन संकाय विश्व भारती विश्वविद्यालय का प्रथम अध्यक्ष नियुक्त किया गया? 1922 में। कोलकाता विश्वविद्यालय ने नंदलाल बोस को कब डिलीट की मानद उपाधि से सम्मानित किया था? तो उन्नीस सौ सत्तावन में। नंदलाल बोस के पिता पूर्णचंद बोस क्या थे? दरभंगा रियासत के मैनेजर थे। नंदलाल बोस का प्रसिद्ध चित्र पार्थ सारथी वास तकनीक जल रंग में है। ये वर्तमान में कहाँ सुरक्षित है? भारतीय संग्रहालय कोलकाता में। तो पार्थ सारथी इनका जो चित्र है वर्तमान में कोलकाता संग्रहालय में वास तकनीक जल रंग में बना है। Indian Society of Oriental Art Kolkata की छात्रवृत्ति प्राप्त करने वाले प्रथम छात्र कौन थे? नंदलाल बोस। नंदलाल बोस के चित्रण का प्रथम नंदलाल बोस के चित्रण का प्रमुख तकनीकी माध्यम क्या रहा है? तो वाश एंड टेम्परा। कौन सा भारतीय कलाकार अजंता कला शैली से सर्वाधिक प्रभावित हुआ? तो नंदलाल बोस। पहली भारतीय महिला कला चितेरी जिन्होंने शांति निकेतन में बाटिक कला का विकास किया, तो गौरी भांज ने किया था। बंगाल शैली के किस कलाकार ने एंजेलो और राफेल की अनुकृतियां तैयार की थी? तो नंदलाल बोस ने की थी। वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस में किस चित्रकार ने बड़ौदा के कीर्ति मंदिर में सुंदर चित्र बनाए थे? तो नंदलाल बोस। इन्होंने बड़ौदा के कीर्ति मंदिर में सुंदर चित्र बनाए थे उन्नीस सौ उनतालीस में। विश्व भारती विश्वविद्यालय शांति निकेतन ने नंदलाल बोस को कब दासीकोत्तम उपाधि से सम्मानित किया था? तो ये उन्नीस सौ बावन में। नंदलाल बोस के प्रमुख शिष्यों में से कौन थे? तो विनोद बिहारी मुखर्जी, रामकिंकर बैज, के जी सुब्रमण्यम, सत्यजीत रे, अमृतलाल बेगड़, दिनकर कौशिक, ये इनके प्रमुख शिष्य थे। सत्यजीत रे किस रूप में प्रसिद्ध हैं? तो ये एक फिल्म निदेशक के रूप में जाने जाते हैं। नंदलाल बोस को अपने किस चित्र पर Indian Society of Oriental Art Kolkata की प्रथम प्रदर्शनी में पाँच सौ रुपये का पुरस्कार प्राप्त हुआ था? तो सती नामक चित्र पर। Indian Society of Oriental Art Kolkata की प्रथम प्रदर्शनी कब हुई थी? तो उन्नीस सौ आठ में। नंदलाल बोस की प्रसिद्ध पुस्तक शिल्प कथा कब प्रकाशित हुई? वर्ष उन्नीस सौ चौवालीस में। किस भारतीय कलाकार ने कहा था कि हम प्राणों के पुजारी हैं? नंदलाल बोस ने कहा था। नंदलाल बोस ने अपना प्रसिद्ध इटालियन भित्ति चित्र दूल्हे की सवारी कब चित्रित किया था? उन्नीस सौ अट्ठाईस में। शांति निकेतन की प्रसिद्ध कला चितेरी गौरी भांज किस प्रसिद्ध चित्रकार की पुत्री हैं? नंदलाल बोस की। नंदलाल बोस ने अपना प्रसिद्ध चित्र दांडी मार्च उन्नीस सौ तीस में किस तकनीक से चित्रित किया था? तो लीनो तकनीक से। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये। नंदलाल बोस का प्रसिद्ध चित्र शिव व सती किस तकनीक माध्यम में चित्रित है? वास टेम्परा में। नंदलाल बोस की मृत्यु कब व कहाँ हुई थी? तो उन्नीस सौ छाछठ कोलकाता में इनकी मृत्यु हो गई। प्रमुख चित्र श्रृंखला, इन्होंने कौन कौन सी चित्र श्रृंखला बनाई है? फैजपुर पोस्टर श्रृंखला टेम्परा तकनीक उन्नीस सौ सैंतीस में बनाया। हरिपुरा पोस्टर श्रृंखला ये टेम्परा तकनीक में है और उन्नीस सौ उन्नीस सौ अड़तीस में ये बनाया। इनके कुछ प्रमुख चित्र हैं। राधा का विरह कागज पर टेम्परा में बना है। हेड ऑफ शिवा कागज पर वास एंड टेम्परा से बना है। राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली में सुरक्षित है। मदर फीडिंग हर चाइल्ड कागज पर टेम्परा में बना है। राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली में सुरक्षित है। भारतीय कृषक, भारतीय किसान इस चित्र को मैं अभी आपको डिटेल में पढ़ाऊंगा। ये कागज पर वास एंड टेम्परा से 1938 में बना, राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली में सुरक्षित है। शिव और सती कागज पर वास एंड टेम्परा में उन्नीस सौ सैंतालीस में बना, राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली में सुरक्षित है। उमा की तपस्या वास तकनीक में है, जल रंग में है ये। पद्मपाड़ी कागज पर वास एंड टेम्परा से बना है। ए बुल ये कागज पर टेम्परा से बना उन्नीस सौ सैंतीस में, राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली में सुरक्षित है। कृष्ण और अर्जुन कागज पर रंगीन लिथोग्राफ है ये, राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली में सुरक्षित है। मदर फीडिंग हर चाइल्ड कागज पर टेम्परा में है उन्नीस सौ सैंतीस में, राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली में सुरक्षित है। भूमि, भूमि जोतता किसान ये भी बहुत ही फेमस चित्र है, कागज पर वास एंड टेम्परा से बना उन्नीस सौ अड़तीस में, राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली में सुरक्षित है। प्रतीक्षा कागज पर टेम्परा में बना है, राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली में सुरक्षित है। अभिसारिका कागज पर टेम्परा में बना उन्नीस सौ छत्तीस में। पार्थ सारथी बहुत ही फेमस है, वास तकनीक जल रंग में उन्नीस सौ बारह में बना, भारतीय संग्रहालय कोलकाता में सुरक्षित है। सारंगी वाला कागज पर टेम्परा में उन्नीस सौ सैंतीस में बना है। सरस्वती ये कागज पर टेम्परा में है। सती बहुत ही फेमस चित्र है, कागज पर वास एंड टेम्परा से बना उन्नीस सौ सात में, राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली में सुरक्षित है। गरुड़ स्तंभ श्री चैतन्य कागज पर वास एंड टेम्परा से बना, राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली में। सती का देह त्याग, शिव का विस्पान बहुत इंपॉर्टेंट चित्र है ये, कागज पर वास एंड टेम्परा से बना है। शिव तांडव, शिव विलाप, कर्ण वार्शिपिंग द सन कागज पर वास एंड टेम्परा से बना है। वर्षा से धुला हुआ कोडार्क, बुद्ध और मेमना, गांधारी ये कागज पर वास एंड टेम्परा से बना है। संथाली कन्या कागज पर वास एंड टेम्परा से बना है। सावित्री एंड यम ये कागज पर वास एंड टेम्परा से बना है। अभिमन्यु वध कागज पर वास एंड टेम्परा से बना है। भीष्म की सरया, सॉरी दोस्तों भीष्म की सरसया ये कागज पर वास एंड टेम्परा से बना है। ढोलक ढोल वादक कागज पर टेम्परा से उन्नीस सौ सैंतीस में बना है। बाउल कागज पर टेम्परा से है उन्नीस सौ सैंतीस में। वीणा वादिनी कागज पर टेम्परा से बना है, राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली में सुरक्षित है। मंगल कलश, भिखारी, विरहनी उमा, सुजाता, नटीर पूजा, नटीर नृत्य, माँ और शिशु, पांडवों का हिमालय आरोहण, धुला हुआ कोडार, रिटर्न ऑफ बुद्धा, ये बहुत ही फेमस चित्र है। अंधा बाउल, तो ये कुछ इनके फेमस चित्र थे। प्रमुख छापा चित्र, इनके कौन कौन से प्रमुख छापा चित्र हैं? दांडी मार्च, ये लीनो कट में है उन्नीस सौ तीस में, राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली में सुरक्षित है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये। अब्दुल गफ्फार खां का व्यक्त चित्र, ये भी लीनो प्रिंट है, उन्नीस सौ तीस में बना है। हिरन, ये भी लीनो कट है, उन्नीस सौ तीस में बना है। प्रमुख भित्ति चित्र, दूल्हे की सवारी, इटालियन भित्ति लेप, चैतन्य का जन्म, जयपुरी अराइसी तकनीक में बना है ये। गंगा अवतरण भित्ति चित्र, ये कीर्ति मंदिर बड़ौदा में बनाया है इन्होंने। इनके कुछ आर्ट वर्क अब हैं, उसे देख लेते हैं जो कि बहुत ही फेमस है। ये है दांडी मार्च, लीनो कट, राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली में सुरक्षित है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अक्सर एग्जाम में ये पूछा जाता है, दांडी मार्च। एक और चित्र यहाँ पे है जो कि बहुत ही फेमस है, Yudhishthir and his dog ascending Nandalal Bose, 1913 में ये बनाया गया है। ये युधिष्ठिर है और यहाँ पे एक डॉग को बनाया गया है। एक और चित्र यहाँ पे है, इसका टाइटल नहीं है। यहाँ पर एक और चित्र है, ये इसका भी टाइटल नहीं है। यहाँ पर एक और चित्र है, ये the studio of Abanindranath Tagore, ये अवनींद्रनाथ टैगोर का स्टूडियो है। एक और शिव का विषपान, शिव का विषपान ये बहुत ही फेमस चित्र है, अक्सर एग्जाम में ये पूछा जाता है। Shiva drinking world poison, Shiv का विषपान बहुत ही फेमस चित्र है ये। एक और चित्र यहाँ पे आप देख लीजिए, फ्लावर गैदर। यहाँ पर एक और चित्र है, फ्लटिंग ए can canoe. यहाँ पे एक और चित्र है, डोलन चंपा, चंपा। ये एक और चित्र है जो कि बहुत ही फेमस है, अक्सर एग्जाम में ये पूछा जाता है। सती नामक ये चित्र है। यहाँ पे एक और चित्र है, अन्नपूर्णा। एक और चित्र यहाँ पे है, सरस्वती। यहाँ पे एक और चित्र है, शाम। ये जो चित्र है इसका नाम है शाम। यहाँ पे एक और चित्र है, नए बादल। एक और चित्र यहाँ पे है, राधा का विरह, यहाँ पे राधा का विरह ये चित्र है। यहाँ पे एक बहुत ही फेमस चित्र है, दो चित्र हैं जो अक्सर KVS, DSSSB और नवोदय के एग्जामों में पूछे जाते हैं। ये भूमि जोतता किसान, भारतीय कृषक जिसे कहा जाता है। चित्र का नाम है भूमि जोतता किसान, भारतीय कृषक कहा जाता है। चित्रकार कौन है? नंदलाल बोस। काल आधुनिक काल में बना है। माध्यम कागज पर जल रंग में बना है। तकनीक टेम्परा और वास में बना है। समय 1938 ईस्वी में। संग्रह राष्ट्रीय कला संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है ये। तो ये चित्र आप देख लीजिए। 1938 ईस्वी में हरिपुरा के कांग्रेस अधिवेशन का पंडाल सजाने के लिए बनाई गई कृति का यह एक अंश मात्र है। इसमें चित्रकार नंदलाल बोस ने कागज पर वास एंड टेम्परा विधि से आड़ी तिरछी किंतु लयबद्ध रेखाओं के बेहतरीन सामंजस्य से इस चित्र की रचना की है। लयात्मक रेखाओं का प्रयोग है। इस चित्र में एक भारतीय कृषक को खेत जोतते हुए दिखाया गया। यहाँ पर आप देखिए, खेत जोतते हुए एक भारतीय कृषक को यहाँ दिखाया गया। तीन टेढ़ी मेढ़ी रेखाओं के द्वारा चित्रकार ने खेत व उसको जोतने की प्रक्रिया को दिखाया। यहाँ पर देखिए, ये टेढ़ी मेढ़ी रेखाओं के द्वारा। इस पूरे चित्र में काले, सफेद, भूरे, पीले व नीले रंगों का प्रयोग साज सज्जा, आकृति, संरचना व रेखाओं को आड़ा तिरछा व मोटा पतला करने के लिए किया गया है। किसान के शरीर को गहरे भूरे रंग से तथा उसकी धोती व पगड़ी को सफेद रंग से दिखाया गया है। देखिए यहाँ पे ये पगड़ी और यहाँ पे धोती जो है सफेद रंग से दिखाया गया और इसके शरीर में ब्राउन कलर, भूरा कलर लगाया गया। हल को भूरे रंग से, बैलों को सफेद रंग से तथा उनकी पीठ के कपड़े को नीले रंग से दिखाया गया। देखिए बैल को सफेद रंग से और यहाँ पे पीठ पे उनके कपड़े हैं जो नीले रंग से दिखाए गए हैं। या हल है ये ब्राउन कलर से दिखाया गया है। पृष्ठभूमि में पीले सपाट रंग का प्रयोग किया गया। ये पृष्ठभूमि जो बैकग्राउंड इसका, यहाँ पे देखिए ये सब येलो कलर का प्रयोग है। जबकि अग्रभाग में मेहराबदार आकृति बनाकर पूरे चित्र को झरोखेनुमा दृश्यता प्रदान की गई है। यहाँ पे देखिए मेहराब बने हुए हैं जो कि पूरे चित्र को दृश्यता प्रदान कर रहा है झरोखेनुमा। तो ये बहुत ही फेमस चित्र है, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, तो आप इसे याद रखिए। एक और चित्र है इनका, शिव तथा सती, बहुत ही फेमस चित्र है, आप चित्र को देख लीजिए। शिव और सती, शिव तथा सती, चित्र का नाम शिव और सती है। कलाकार नंदलाल बोस। माध्यम क्या है? कागज। रंग सेपिया कलर बना है। संग्रह राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है ये। काल आधुनिक काल में बना है। समय उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में बना है। आकार इसका तिरालीस गुणे छप्पन सेंटीमीटर का ये चित्र है। इसका विवरण देख लेते हैं। इस चित्र में कलाकार नंदलाल बोस ने भगवान शिव तथा उनकी पत्नी सती, जो पार्वती से संबंधित एक पौराणिक घटना को दिखाया गया है यहाँ पे। कागज पर पीले, भूरे, बैगनी तथा लाल रंगों की विभिन्न आभाओं के प्रयोग से निर्मित यह एक ड्रामेटिक चित्र है। चित्र के पृष्ठ भाग में भूरे व पीले रंगों की विभिन्न हल्की एवं गहरी आभाओं का प्रयोग से निर्मित आकार को दिखाया गया है, जो कि बैगनी, भूरे तथा सफेद रंग की आभाओं के घुमावदार धरातल पर एकाकार होता दिखाई पड़ रहा है। यहाँ पे देखिए, चित्रपट के बीच में भगवान शिव व सती को प्रमुखता से उदास मुद्रा में चित्रित किया गया है। शिव को बैठी मुद्रा में, सती के मुरझाए चेहरे को असहाय भाव से निहारते हुए तथा अपनी दोनों बाहों से सती के शरीर को सहारा देते हुए चित्रित किया गया है। यहाँ पर आप देखिए, ये शिव हैं और इनके बाहों में ये सती हैं। यहाँ पे ये सती को बनाया गया है और शिव जी इनके फेस को देख रहे हैं, जो कि इनका चेहरा मुरझाया हुआ है सती जी का। सती उनके बाएं घुटने पर मूर्छित अवस्था में लेटी हुई है और गले, कानों, बाजू व कलाई में आभूषण और हल्के लाल रंग की साड़ी पहने हुई। यहाँ पर आप देखिए, ये हल्के लाल रंग की साड़ी पहनी हुई है सती और इनके गले, हाथ ये सब में आभूषण से पहनी हुई है। उनके बाएं घुटने पर वो लेटी हुई दिखाई गई है। शिव के सिर के पीछे एक हल्के पीले रंग का आभामंडल दिख रहा है। उनका मस्तक उजला दिख रहा है। उनके बाल ऊपर की ओर बंधे हुए किंतु दोनों कंधों के पास बिखरे हुए हैं। यहाँ पे देखिए, शिव जी एक पीछे आभा मंडल यहाँ बनाया हुआ है हल्के पीले रंग से और यहाँ पे व्हाइट कलर का माथे पे प्रयोग किया गया है इनके, और यहाँ पे जूड़ा भी एक बना है और बाल नीचे की तरफ लटक भी रहे हैं। शिव के गले में हार और सांप हैं। उनका धड़ थोड़ा सा भारीपन लिए हुए है। चित्र का अग्रभाग बैगनी, भूरे व सफेद रंग के मिश्रण द्वारा स्पष्ट रूप से दिखाया गया। भूरा सफेद रंग का प्रयोग यहाँ किया गया है चित्र में। यहाँ पर गले में सांप भी है। तो ये काफी फेमस चित्र है शिव और सती, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। तो दोस्तों, इस तरह से हमने नंदलाल बोस से संबंधित जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी उसको बताया है। तो दोस्तों, यदि हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। हमारे यूट्यूब चैनल पर कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है। दोस्तों, इसी प्रकार से विजुअल आर्ट से संबंधित इंपॉर्टेंट वीडियो मैं आप लोगों के लिए लाता रहूँगा। धन्यवाद दोस्तों।